सुधांशु जी मुझे बताइएगा, 18 मार्च 2005 को गुजरात के मुख्यमंत्री कौन थे? नरेंद्र मोदी थे ना? ये तो आपको पता ही होगा। लेकिन आपकी अज्ञानता से आज मैं बहुत हैरान हूं कि इतने ज्ञानी व्यक्ति को ये नहीं पता। ये मेरे सामने स्टेटमेंट है यूएसए का और ये मैं आपको टैग करके ट्वीट कर दूंगी कि प्रधान मुख्यमंत्री, इसमें साफ साफ लिखा हुआ है दैट द चीफ मिनिस्टर, आपने कहा ना कि वीजा कभी नहीं मांगा, आपका झूठ यहीं पे पर्दाफाश किया जाएगा।
अरे
The chief minister of Gujarat state mister Narendra Modi applied for a diplomatic visa to the United States on March 18, 2005 and it has been denied. On which sections? ये भी बता देती हूं, on section 212A to G, which makes any foreign government official who was responsible for or directly carried out any time particularly severe violations of religious freedom is ineligible for a visa to the United States. मैं आपको और अमीश जी को इसमें अभी तुरंत टैग कर दूंगी। तो झूठ बोलना, देश को बरगलाना बंद कर दिए।
बिल्कुल आप, आप बिल्कुल आप टैग करिए, लेकिन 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 एक
पहला
हाँ, मैं जवाब दे दूं?
एक बार राधिका, राधिका जी,
आपका दोहरा, जो इन्होंने कहा,
जवाब
राधिका
जो
दे दूं?
जी, जी जवाब दीजिए, जवाब दीजिए।
इन्होंने कहा कि उन्होंने वीजा नहीं मांगा।
एक मिनट में जवाब देता हूं, अभी इनकी बात का जवाब देता हूं।
दूसरा जवाब, अब आप कह रहे हैं योगा वहां पे हुआ।
नहीं नहीं, मैं जवाब देता हूं, सुनिए।
नहीं नहीं, एक एक करके, एक एक करके।
दूसरी चीज, दूसरी चीज, आप पहले
अरे भाई मैं जवाब दे
Radhika, Radhika one
नहीं
रहा हूं।
second, Radhika one second, Radhika
नहीं, आपका झूठ पर्दाफाश हो गया। आपने बिल्कुल पॉइंटेड सवाल पूछा
ठीक है, जवाब ले लेते हैं ना,
अरे
था और बोला
आपने झूठ का
अभी झूठ का
था कि मेरी
पर्दाफाश किया।
पर्दाफाश कर रहा हूं भाई।
अज्ञानता है और Congress की ये शरारत है, आपकी शरारत और झूठ का पर्दाफाश।
अब सुधांशु अपनी बात करो।
दूसरी बात, यहां पे बात हो रही है yoga की कि Modi ji के अंडर yoga हो।
ओके सुधांशु, एक एक सेकंड, एक second, audio, audio down, audio down, Radhika hold on, Radhika hold, Radhika ji hold on, Sudhanshu Trivedi pointed जवाब।
हाँ, राधिका जी, हाँ बिल्कुल, मैं बिल्कुल पॉइंटेड जवाब कह रहा हूं। यह बताइए, ये किसका स्टेटमेंट आप पढ़ रही हैं? आज तक दुनिया में कोई उदाहरण बताइए, अगर किसी का वीजा डिनाइड होता है स्टेटमेंट जारी होता है क्या? यह वो है जो आप लोगों ने लिख के दिया था, उसके रिस्पांस में मोदी जी ने अप्लाई नहीं किया था वीजा।
आपको, आपको होश है? आप क्या बोल रहे हैं? आप राज्यसभा सांसद है ना? आप राज्यसभा सांसद है ना?
यही मैं आपसे कह रहा हूं, किसका स्टेटमेंट है बोलिए?
आप राज्यसभा सांसद है ना?
अरे बोलिए ना, किसका स्टेटमेंट है?
इतनी अज्ञानता, आप देश को बेवकूफ समझते हैं, आप देश को बेवकूफ समझते हैं।
अरे भाई आप बोलिए ना, किसका स्टेटमेंट है? नेम द पर्सन और द इंस्टीट्यूशन.
ये लीजिए, ये लीजिए,
अरे भाई कभी वीजा डिनाई होने पे स्टेटमेंट जारी होता है क्या?
statement of David C Mulford, US ambassador to India, Roosevelt House, New
आप अपने स्टेटमेंट में बोलिए, वीजा डिनाई होने पे
एक, ए, अपनी देखिए
Delhi, जहां पे
स्टेटमेंट जारी होता है
राधिका,
आपने अप्लाई किया
क्या?
सुधांशु आपके बीच
था।
यह स्टेटमेंट
में नहीं बोले,
देखिए,
किसका है बोलिए?
इतनी म्यूचुअल रिस्पेक्ट हम रखें एक दूसरे के लिए,
जूम करिएगा जरा इसको, देखिए,
देखिए मैं नहीं बोला था।
आपके बीच में सुधांशु नहीं बोले, आप सुधांशु के बीच में ना बोले।
अरे भाई बोलिए ना, us का किसका स्टेटमेंट?
ये तीन ही मेहमान है।
मैं सिर्फ दो लाइन बोल रहा हूं। नंबर वन, कभी you visa deny होने पे स्टेटमेंट जारी होता है क्या? और ये किसका स्टेटमेंट है जो आप कह रही हैं? बोलिए मुझे। Name the person along with designation, बताइए।
ये देखिए, United Nations of United States of India का स्टेटमेंट है, United States of sorry America, and the statement is by David C Mulford, US ambassador to India, Roosevelt House, New Delhi. और इनकी खुद की वेबसाइट पर डाला हुआ है। मैं कोई अमित मालविया की फेक व्हाट्सएप फैक्ट्री से चीजें लेकर नहीं आती हूं। तो आपने जो चैलेंज किया था और कहा था कि मोदी जी ने कभी वीजा नहीं मांगा है, पढ़ के आया करिए और देश को व्हाट्सएप फैक्ट्री से चलाना बंद करिए। दूसरी बात, यहां पे बड़ी बड़ी बातें हो रही है कि मोदी जी ने योगा का ये कर दिया। क्यों योगा मोदी जी लेकर आए? हमारे ऋषि मुनि ने तो कुछ किया नहीं, हमारी संस्कृति में तो योगा है नहीं, इससे पहले तो कभी कोई आसन हुए नहीं।
देखिए, गूगल करिए नेहरू जी कितना योगा करते थे और कौन कौन से आसन करते थे। मेरे को उस आसन का नाम नहीं पता क्योंकि मैं योगा नहीं जानती।
शीर्षासन।
वो आसन करते थे जिसमें सर के बल खड़े हो जाते थे, शीर्षासन। जी बिल्कुल। तो ये मत बोलिए, हर चीज का क्रेडिट मोदी जी को मत दीजिए।
नहीं बिल्कुल आपने एक एक सेकंड, मोदी जी के वीजा के ऊपर एक बात होनी जरूरी है व्यूअर्स, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, राधिका, राधिका, राधिका खेड़ा, थोड़ा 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 इत्मीनान से आपने अपनी बात को रखा और आपने बहुत सेलिब्रेशन के मोड में बोला मोदी जी को वीजा डिनाई हुआ था, हमारे पास प्रूफ है 2005 के अंदर।
ये नहीं है कि मोदी नहीं थे तो योगा नहीं था। योगा पूरे विश्व में किया जाता है।
और मैं आपसे जानना चाहता हूं राधिका खेड़ा, और यह सवाल मेरी तरफ से भी है और लाखों करोड़ों दर्शकों की तरफ से भी, 2005 में जब नरेंद्र मोदी के खिलाफ एजेंडे के तहत उनको वीजा ना मिले उसके लिए चिट्ठियां लिखी गई थी, और आप जो कोट कर रही हैं, आपकी बात को ऊपर रख लेता हूं थोड़ी देर के लिए, आप जो कोट कर रही हैं कि अमेरिका ने फिर उसके जवाब में यह कह दिया, आप इसको सेलिब्रेट कर रही हैं भारत का लोकतंत्र, आप अमेरिका में दखल की मांग कर रही थी और आप कह रही थी कि भारतीय मुख्यमंत्री, एक भारतीय मुख्यमंत्री थे, भारत में गुजरात में मोदी आपके विरोधी होंगे, आपके विरोधी पार्टी के सीएम होंगे, लेकिन आज अगर भूपेश बघेल को, जो छत्तीसगढ़ के सीएम है, या राजस्थान के सीएम को कोई वीजा डिनाई होता है तो वो भारत का अपमान होता है। अगर डिनाई भी होता है तो आप सेलिब्रेट कर रहे थे नरेंद्र मोदी का। सी, इतनी घृणा थी कि Congress पार्टी और उनके नेता सेलिब्रेट कर रहे थे, उनको वीजा नहीं मिला, ढोल धमाके बचा रहे थे।
अच्छा अच्छा, अमीश जी, नहीं नहीं, अमीश जी, अमीश जी, अमीश जी, अमीश,
आज किसी प्रदेश के सीएम को अगर वीजा ना मिले तो सेलिब्रेट करेगी क्या आज की रूलिंग पार्टी या आज का आज, आज की सरकारें? नहीं, वो एनेबल करेंगे ये मुख्यमंत्री हमारा है, इसका सम्मान भी उतना ही होना चाहिए जितना बाकियों का हो। As simple as that. Radhika Kheda, answer this, why Congress party was celebrating?
मुझे ये बताइए, मुझे ये बताइए।
इतनी घृणा थी नरेंद्र मोदी जी से, जवाब दीजिए इस बात का, इतनी घृणा,
अच्छा अच्छा, अटल बिहारी, अटल बिहारी वाजपेयी जी को मोदी जी से क्या घृणा थी जो उन्होंने राजधर्म निभाने को कहा था उनको?
पूरी बात बोलिए।
बाकायदा प्रेस वार्ता के बीच में घृणा थी, षड्यंत्र था, पूरी बात ही बोल रही हूँ।
उन्होंने बोला था आप राजधर्म निभा रहे हैं,
क्यों निभाने को कहा था? नहीं, वो वीडियो प्ले करिए फिर आप गलत साबित होंगे।
पूरा वीडियो है मेरे पास, पूरा वीडियो है, उन्होंने बोला था आप राजधर्म निभा रहे हैं।
व्हाट्सएप फैक्ट्री का वीडियो नहीं है, मैं प्ले करती हूँ और मोदी जी पीछे क्या? चलिए चलाइए, चलिए अब चलाइए, चलाइए वीडियो, चैलेंज है, चलाइए वीडियो, चलाइए वीडियो, पूरा वीडियो है ना कि ये कह रहे हैं, अब आप चलाइए। आज एक एक करके सारे पर्दाफाश ही हो, चलाइए वो वीडियो कि वो कह रहे हैं आप राजधर्म निभा रहे, चलाइए आज देखे, मैं भी देखूं ये कौन सा नया वीडियो है एआई के माध्यम से, तो चलाइए, अब चलाइए, चलाइए अब भी बिल्कुल, क्योंकि मैं ओरिजिनल वीडियो आपको जरूर चला दूंगी।
मैं मैं बिल्कुल मैं मैं बिल्कुल वो राजधर्म निभा रहे हैं, मैं वीडियो निकाल के चला दूंगा, मैं वीडियो निकाल के चला दूंगा। सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी, let Sudhanshu Trivedi reply.
दिखाइए ना, बोलिए अपने अपने
पर लेकिन Congress पार्टी सेलिब्रेट कर रही थी जब नरेंद्र
देखिए राधिका खेड़ा जी को
को
मोदी को वीजा नहीं मिला।
ध्यान नहीं है,
कहिए कि वीडियो निकाल के दिखाए।
देखिए राधिका खेड़ा जी को ध्यान नहीं है, जिस समय अटल जी ने यह सेंटेंस बोला था, मोदी जी राइट साइड में बैठे हुए थे और उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं वही कर रहा हूं, तो उसके बाद अटल जी ने कहा था हां ये वही कर रहे हैं, जाके देख लीजिए, मैं दर्शकों से कहता हूं यूट्यूब पे जाके चेक कर लीजिए।
वो अटल जी का पूरा स्टेटमेंट पड़ा हुआ है, इसीलिए इनको इन बातों की जानकारी नहीं रहती है।
मैं दिखाई रही हूँ,
ये कहते हैं, इसीलिए मैं पूछ रहा हूँ, मैं आपसे यह पूछना चाह रहा हूँ कि आप जिस वीजा डिनाइल की बात कर रहे हैं वो क्या मोदी जी ने अप्लाई किया था? इसीलिए मैं पूछ रहा हूँ। द रीजन इज कि किसी गवर्नमेंट डेलीगेशन ने, गवर्नमेंट ने अप्लाई किया था या मोदी जी ने अप्लाई किया था,
बिल्कुल अप्लाई किया था, ऑन रिकॉर्ड है, आप पढ़ के आइए,
लेकिन लेकिन
इसीलिए मैं आपसे कह
मोदी जी से
मेरा
रहा हूँ।
पूछ लीजिए।
पॉइंट सुधांशु, मेरा पॉइंट ये है कि इस देश के इस देश के एक मुख्यमंत्री
अरे भाई आप तो
मेरे पास तो प्रूफ है, आप प्रूफ दिखाइए कि अप्लाई नहीं किया था।
को वीजा नहीं मिल रहा था। देखिए मेरे साथ प्रियंका कक्कड़ भी हैं, इस देश के एक मुख्यमंत्री को वीजा नहीं मिल रहा था और यहां सेलिब्रेशन हो रहा है।
नहीं, मेरा उससे बड़ा पॉइंट है, उससे बड़ा पॉइंट है कि इस देश के सात सांसदों ने लिख के भेजा था। इतना अंतर है, देखिए कितना अंतर आ गया। इनके जमाने में भारत के सांसद लिख के भेजते थे कि भारत के अंदर हस्तक्षेप करो, और अभी इनका आरोप है कि मोदी जी के जमाने तक आते आते माहौल इतना बदल गया कि ये कह रही है कि हमने उनके राष्ट्रपति के लिए प्रचार किया, यानी वो मान रही है कि हमारा हस्तक्षेप अमेरिका में इतना हो सकता था कि उसकी वजह से हमारा रा-, उनका राष्ट्रपति जीत या हार सकता था। कितना बड़ा परिवर्तन आ गया और उसके बाद आपको समझ में नहीं आ रहा है। इंदिरा जी और राजीव जी के जमाने में हम लोग सुनते थे कि अमेरिका हमारे इलेक्शन में हस्तक्षेप कर रहा है, और आज आप ये आरोप लगा रहे हैं कि हम उनके इलेक्शन में हस्तक्षेप कर रहे हैं।
क्या बोल रहे हैं? एक देश का प्रधानमंत्री दूसरे प्रेसिडेंट को बुला के कहेगा वोट फॉर ट्रंप, आपको होश है?
और फैक्ट ऑफ द मैटर यह है कि अगर आप कह रहे हैं ट्रंप का प्रचार किया तो बाइडेन उनको स्टेट डिनर दे रहे हैं, और उससे पहले बराक ओबामा ने उनको फ्रेंड कहा था। पार्टी कोई भी बदली, डेमोक्रेट से रिपब्लिकन, रिपब्लिकन से डेमोक्रेट आए, मगर उसके बाद भी कोई बदलाव नहीं आया।
अपने देश में गरीबी छुड़ाने के लिए टेंट लगाया, कमाल कर रहे हैं। झूठ की वो सीमा होती है,
क्या झूठ की सीमा होती बताइए?
एक सीमा होती है मोदी भक्ति की। कर रहे हैं तो करिए, फिर मैं बोलूंगी मोदी जी ने वीजा के लिए अप्लाई किया और उनको वीजा डिनाई हुआ, मेरे पास प्रूफ है और वो प्रूफ ऑन रिकॉर्ड है। मोदी जी वाला स्टेटमेंट जो अभी अमीश जी ने नहीं दिखाया वो मैं इसके बाद प्ले करके दिखा दूंगी, मैंने और डाउनलोड कर लिया है और सुना दूंगी कि मोदी जी ने क्या कहा और फिर वाजपेयी जी ने क्या कहा। मैं फिर बोल रही हूँ, ये Congress सच पे बात करती है, हम अमित मालवीय की फेस पे व्हाट्सएप फैक्ट्री से नहीं चलते।
ठीक है, नहीं अमित मालवीय ने नहीं, आज अमित मालवीय ने जो
देश को मत बरगलाइए। और फिर बोलूंगी, योग हमारे
नहीं नहीं, मैं
पंडित नेहरू के लिए
ऋषि मुनियों की देन है और उसका क्रेडिट
अभी चुनौती देता हूं, पूरा वीडियो दिखाइएगा।
नहीं, पर ये ये सुधांशु सुधांशु मैं इस विषय पर आऊंगा।
सिर्फ इस देश के ऋषि मुनियों को। बिल्कुल मैं आधा अधूरा काम नहीं करती कि वीडियो एडिट करने का काम करूं।
अमित मालवीय अमित मालवीय ने आज अमित मालवीय ने
I am not the Bharatiya Janata Party IT cell.
नहीं नहीं, वो वीडियो निकलवाइए।
अमित मालवीय ने जो आज नेहरू जी के नेहरू जी पर कमेंट करा है, उस पर आप राधिका ये कमेंट कर रही हैं।
बिल्कुल निकलवाइए, अमीश जी चलाएंगे।
अमित मालवीय ने जो पंडित नेहरू पर आज कमेंट करा है उस पर आप ये बात कर रही हैं। उन्होंने बोला जब पंडित नेहरू us की विजिट पे गए थे तो उनकी फूड प्रेफरेंस में बीफ भी था, जो अमित मालवीय ने एक किताब के सौजन्य से ट्वीट करा है।
देखो ना,
You talking about this?
ये अमित मालवीय जो है ना, वो एक अलग ही दुनिया में चलते हैं, ठीक है। उनका काम है फैक्ट्स को तोड़ मरोड़ के पेश करना, झूठ फैलाना, और वो पिछले 9 साल से यही, 10 साल से यही करते आ रहे हैं जब से वो अध्यक्ष है। इसलिए पूरा देश, लाखों करोड़ों लोग उनको फेक व्हाट्सएप फैक्ट्री के मुखिया बुलाते हैं।
ठीक है, जवाब जवाब ले लेते हैं सुधांशु त्रिवेदी।
और ये आप भी जानते हैं कितनी बार उन्होंने गलत चीजें करी है।
सुधा सुधांशु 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 30 second rebuttal then Priyanka Kakkar.
दूसरी बात बोल दूं, ये लोग तो बीफ के बारे में कुछ बोले ना, मैं इनके एक एक नेता का नाम गिनवा दूंगी जिन्होंने कहा है कि इस देश में बीफ मिलेगा, चाहे गोवा हो या नॉर्थ ईस्ट हो, रोक के दिखाएं।
Okay okay जी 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 ओके ओके सुधांशु त्रिवेदी वो कह रहे पंडित नेहरू के समय से, ऋषि मुनियों के समय से योगा होता हुआ आ रहा है, तो अभी नई बात क्या कर दी है?
आ, देखिए
और जो अमित मालवीय की बात है उस पर जवाब।
देखिए, मैं इसी बिंदु पे बैठा। देखिए समस्या क्या है, बिल्कुल ऋषि मुनियों के जमाने से होता आ रहा है, पर किसी की हिम्मत तो हो कि वो कहने का प्रयास करे। आज Congress के सामने मौका था कि ये कहते कि भाई नेहरू जी भी योग करते थे, आज इनके सामने मौका था, ये कहती इंदिरा जी भी प्रबुद्ध धीरेन्द्र ब्रह्मचारी के द्वारा योग सीखती थी और दूरदर्शन पे आता था। मगर मोदी विरोध की घृणा में इस कदर ये लोग आबद्ध हो जाते हैं कि अपने नेताओं की भी उपलब्धि दरकिनार कर देते हैं, उनका भी अपमान कर देते हैं। अरे भाई, मोदी जी ने उस व्यवस्था की हिम्मत दिखाई और उसे लाकर स्थापित किया, इसके लिए आपको सराहना करनी चाहिए। जो आपके जमाने में आप लोग इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में रहते थे, इस कारण से आप नहीं कर पाते थे। और जहां तक इन्होंने नेहरू जी की बात कही, अगर इनको आपत्ति है तो उसके बारे में आपत्ति दर्ज करा दें और कहें us स्टेट डिपार्टमेंट से। और जहां तक आपत्ति की बात है तो मैं ये भी बात बताए देना चाहता हूं, ऐसा नहीं है नेहरू जी के जमाने में, राधिका खेड़ा जी सुनिए, जॉन केनेथ गैलब्रिथ जो अमेरिका के एम्बेसडर थे, नेहरू जी के जमाने में सबसे पहले उन्होंने अपनी किताब एम्बेसडर जनरल में क्या-क्या बातें लिखी है नेहरू जी के बारे में, पढ़ के आपका सर शब्द से झुक जाएगा। और अब तो वो लेटर भी डिक्लासिफाइड हो गया जिसमें उन्होंने कैनेडी को किस ढंग से हेल्प के लिए मांगा था कि जहाज भेजिए, जहाज का नेतृत्व करने के लिए भी अपने अपनी फौज के लड़ाका भेज दीजिए। ये सारी बातें अब ओपन हो चुकी हैं। और इसके अलावा इतना ही नहीं, उसमें कुछ बातें ऐसी है जो जेके गैल्ब्रिथ ने लिखा कि नेहरू जी को नहीं पता था कि हम उन चीजों को रिकॉर्ड कर रहे हैं। इसलिए मैं कह रहा हूं, अगर साहस है, हिम्मत है तो जाके उन चीजों पे लीगल नोटिस दीजिएगा जो लिखित में भी है, सुने में भी है, किताब में भी है, डॉक्यूमेंट्स में भी है।
ठीक ठीक है ठीक है। प्रियंका कक्कड़, प्रियंका कक्कड़ लगातार वेट कर रही हैं, उनका मैं रुख करता हूं। प्रियंका जी, आ, विपक्षी एकता की बात हो रही है, लेकिन दूसरी तरफ Congress के वरिष्ठ प्रवक्ता हैं, नेता हैं, वो कह रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल हमें क्या सिखाएंगे, भगवंत मान हमें क्या सिखाएंगे, और उन्होंने जिन शब्दों से उस बात को नवाजा, शराबी तक कह दिया। क्या आपको लगता है कि मोदी के विरोध में विपक्षी एकता तो हो रही है लेकिन आपस में समन्वय नहीं है?
अमीश जी सभी को नमस्ते। सबसे पहले तो मुद्दा जैसा हमने बहुत क्लियर कर दिया और अरविंद केजरीवाल जी ने भी कह दिया कि सेमीफाइनल माना जाएगा जब ये गैर कानूनी अध्यादेश को राज्यसभा में लाएंगे और उस टाइम पता चलेगा कि बीजेपी को हराया जा सकता है, जब उस टाइम विपक्षी एकता दिखेगी, पहली चीज। दूसरा, मैं इनके बयानों को, इनके इमेच्योर बयानों को Congress के ज्यादा तवज्जो नहीं देना चाहती, क्योंकि यही वजह है कि आज ये पंजाब और दिल्ली में जीरो पर हैं।
तीसरी चीज, क्योंकि सुधांशु जी बैठे हैं जिनको मैं बहुत ज्ञानी आदमी समझती हूँ और वो हम भी बहुत खुश हैं योगा को लेकर, और आपने कहा कि सेंट्रल गवर्नमेंट इनेबलर है, तो मेरी लाइव टीवी पे उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारी दिल्ली में एलजी ने, थोड़ा सा मुद्दा नीचे कर रही हूँ, पर एलजी ने हमारी योग क्लासेस फ्री वाली बंद करवा दी हैं। आपने देखा होगा अरविंद केजरीवाल जी ने ट्वीट किया कि जब तक वो शुरू नहीं होती हमारा भी उसी दिन शुरू होगा योगा जब वो दोबारा शुरू हो जाएंगी।
जी
तो इनसे रिक्वेस्ट है वो दोबारा शुरू करा दीजिए।
जी
जहां तक बाहर जाने का न्योता देने का है तो अरविंद केजरीवाल जी को लगातार केंद्र की सरकार बाहर जाने से रोकती है, तो इनको यहीं पे लाइव शो पे मेरी रिक्वेस्ट है कि ऐसी छोटी हरकतें बंद करवा दीजिए एलजी और केंद्र सरकार द्वारा।
ठीक,
अब आते हैं पीएम मोदी के विजिट पे।
मैं मैं बिल्कुल पहले पहले मैं राधिका, एक सेकंड, राधिका रिस्पॉन्स देना चाहती है क्योंकि आपने आपने कुछ बात बोली।
इसमें आ, ये
राधिका, Congress एक इमेच्योर कमेंट कर रही है, Congress का सुपड़ा, बिल्कुल आप नहीं, मैं आपको आपको आप ही को मौका दे रहा हूं, तीस सेकंड राधिका बोलेंगी फिर आप ही बोलेंगी।
थोड़ा सा मुझे भी तो बात कंप्लीट करने दीजिए मेरी, मैं तो 25 मिनट से वेट कर रही हूं, आपने एक मिनट भी नहीं सुना मुझे।
Congress का खुद का सुपड़ा साफ हुआ है पंजाब और दिल्ली के अंदर। Reply Radhika Khera, thirty second reply and then Priyanka Kakkar again.
ये उस देखिए, ये लोगों के इन आम आदमी पार्टी के ना सर के ऊपर जो इनको जीत है ना वो चढ़ गई है। और वो कैसे चढ़ी है कि दिल्ली में मुख्यमंत्री इनके शराब घोटाले के आरोपी है और पंजाब के मुख्यमंत्री इनके शराबी हैं जो विदेश जाते हैं, प्लेन में घुसने से पहले गिर जाते हैं शराब पीने की वजह से। तो एक शराब घोटाले के आरोपी के नेता जो, जो इनके हैं और एक शराब खुद ही शराबी, ये लोग ज्ञान ना दे कि क्या हुआ है। और पंजाब की तो आप बात बिल्कुल मत करिए, जिस तरीके से खालिस्तान मूवमेंट वहां पे वापस एक्टिव हो गई है, जिस तरीके से रोज वहां पे लोगों को मारा जा रहा है, जिस तरीके से वहां पे इतना क्राइम बढ़ गया है, जिस तरीके से आप लोगों की वजह से पूरे विश्व में वापस इतनी जिस तरीके से खालिस्तान मूवमेंट एक्टिव हुई है आप लोगों की वजह से, आप लोगों ने पंजाब और दिल्ली को बर्बाद कर दिया है। बार बार ये तू तू मैं मैं करते रहते हैं, एलजी हमें काम नहीं करने देते, हमें ये नहीं करने देते। आप लोग सिर्फ घोटाले पे घोटाले कर रहे हैं। आपके डिप्टी सीएम जेल में है, आपके हेल्थ मंत्री जेल में है, किसी को बेल नहीं मिलती।
अमित जी मैं समझ गई उनका प्रश्न, मेरे को जवाब देने दीजिए।
तो आप लोग मत बताइए। और आप लोग वही पार्टी है जिन्होंने, अमीश जी, ये वही पार्टी है जिन्होंने राजीव गांधी जी का, प्लीज बीच में मत बोलिए, मुझे कंप्लीट करने दीजिए, मैं आपके बीच में नहीं बोली थी, जिन्होंने राजीव गांधी जी का भारत रत्न वापस लेने के लिए भारतीय जनता पार्टी के साथ षड्यंत्र रचा।
जी,
तो जो भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है वो क्या बात कर रही है?
लेकिन ये तो कह रहे हैं ऑर्डिनेंस में समर्थन करेगी Congress पार्टी, लेकिन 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 ये ओके ओके जवाब जवाब प्रियंका कक्कड़ का जवाब, प्रियंका कक्कड़ रिप्लाई, प्रियंका जी।
तो ये मत बताएं। आप लोग अगर जीत गए अभी इसको बचा के रखिए,
मैं जल्दी से इस मे, मेरे को मेन मुद्दे पे जाने दीजिए, इसका जल्दी से जवाब दे देती हूँ। ये दुष्प्रचार किया था Congress और बीजेपी ने मिलके कि फ्लाइट आने से रोक दिया, फ्लाइट में आने से रोक दिया था क्योंकि उन्होंने ड्रिंक की हुई थी। ऐसा बोलना बंद कर दे, झूठ बोलना बंद कर दे। आ, आ, दूसरी चीज इसमें जो आपने Congress ने जब आरोप लगाया था।
स्टेटमेंट दिखा दीजिए एयरलाइन का कि ऐसा नहीं हुआ।